दोस्तों मैं Pramod Gorai, Pramod Gorai YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों कल यूट्यूब ने एक अनाउंसमेंट किया है जो कल 12 मार्च 2021 को कि आप अब एडल्ट कंटेंट भी यूट्यूब में चला सकते हैं, हॉट कंटेंट भी चला सकते हैं, लेकिन कुछ दायरा में रहकर। तो ये यूट्यूब ने एक अच्छा अनाउंसमेंट किया है। बहुत सारे यूट्यूबर्स जो शॉर्ट फिल्म बनाते हैं, शॉर्ट वीडियो बनाते हैं, थोड़ा सा हॉट सीन रखते हैं, उनके लिए बहुत प्रॉब्लम हो रहा था, वो चैनल नहीं चला पा रहे थे। तो ये यूट्यूब ने सबके लिए ये एक ऑफ़र कर दिया जो इस टाइप का कंटेंट बनाते हैं। तो दोस्तों मैं थोड़ा इतिहास में जाने का कोशिश करूंगा, थोड़ा सा पहले का मैटर में जाने का कोशिश करूंगा। जैसे आज से तीन चार साल पाँच साल पहले क्या है कि बहुत सारा यूट्यूब में हॉट कंटेंट बनता था, बहुत सारा सेक्सुअल कंटेंट बनता था, बहुत सारा एडल्ट कंटेंट बनता था। लेकिन धीरे धीरे यूट्यूब ने पूरा स्ट्रिक्ट किया और यूट्यूब ने सारा हॉट कंटेंट, एडल्ट कंटेंट को कम्युनिटी गाइडलाइंस स्ट्राइक देने लगा। यूट्यूब ने कहने लगा कि जो ये ये जो कंटेंट बन रहा है हॉट वीडियो बहुत सारा अति हो गया है, क्योंकि सजेस्टेड लिस्ट में जब भी डालता है या फिर आपका मान लीजिए रिकमेंडेशन में आता है तो हमेशा उसी टाइप का वीडियो देखने मिलता है। तो इस तरह करके क्या है कि यूट्यूब में बहुत कंप्लेन भी गया, गवर्नमेंट की तरफ से भी कंप्लेन गया। तो यूट्यूब ने यह डिसाइड किया कि नहीं, इस टाइप का कंटेंट को हम नहीं रखेंगे यूट्यूब में। और क्या है कि यूट्यूब ने कम्युनिटी गाइडलाइंस स्ट्राइक देने लगा। तो धीरे धीरे क्या है कि सीएमएस और एमसीएन वाले जो चैनल है उनको भी नोटिस भेजने लगा कि आप इस टाइप का चैनल को अनलिंक कर दीजिए, कि ताकि इस टाइप का कंटेंट आप अपना सीएमएस और एमसीएन में नहीं चला सकते हैं उस टाइप का चैनल को। तो धीरे धीरे सीएमएस और एमसीएन ने उस टाइप का चैनल को अनलिंक करने लगा। फिर जब अनलिंक करने लगा और यूट्यूब ने कम्युनिटी गाइडलाइंस स्ट्राइक देने लगा, फिर धीरे धीरे सारा हॉट वीडियो चैनल को वो सस्पेंड करने लगा। जब सस्पेंड हॉट वीडियो चैनल पूरा तरह से हो गया, तब यूट्यूब ने वो एक अनाउंसमेंट किया कि देखिए आप लोग इस टाइप का चैनल नहीं चला चला सकते हैं यूट्यूब में, ये पूरा तरह से रेस्ट्रिक्टेड है। तो फिर यूट्यूब ने वो पूरा बंद कर दिया। अब दोस्तों मैं कहना चाहूँगा जो कल जो 12 मार्च को यूट्यूब ने अनाउंसमेंट किया कि आप एडल्ट वीडियो, हॉट वीडियो इस टाइप का कंटेंट आप यूट्यूब में चला सकते हैं, यूट्यूबर्स इस टाइप का कंटेंट बना सकते हैं, लेकिन इसका कुछ रूल है, कुछ दायरा है, जिसे मैं रूल नंबर वन बताना चाहूँगा कि किस टाइप का कंटेंट आपको चला सकते हैं और मोनेटाइज भी मिलेगा और आपका पूरी तरह से पूरा भरपूर ऐड भी मिलेगा। जैसे किसिंग सीन हो गया, आपका किसिंग सीन अगर सीन है, बेड सीन है, तो उसको आपको मोनेटाइज मिलेगा, लेकिन उसका इरादा जो इंटेंशन है वो सही इंटेंशन होना चाहिए। जैसे कि लवर का इंटेंशन होना चाहिए, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड का इंटेंशन होना चाहिए, हस्बैंड वाइफ का इंटेंशन होना चाहिए, कोई गलत इरादा नहीं। ये नहीं कि जो आप बेड सीन फिल्मा रहे हैं और कुछ उसमें आप रिलेशन नहीं दिखाएं और डायरेक्ट आप उस टाइप का सीन करने लगे, ये पूरा रेस्ट्रिक्टेड हो जाएगा। और अगर आप इंटेंशन से अगर फिल्मा रहे हैं शॉर्ट फिल्म को, स्टोरी को, म्यूजिक वीडियो को, जो आप किसिंग सीन भी डाल सकते हैं, बेड सीन भी डाल सकते हैं, तो आपका मोनेटाइज भी होगा और आपको वो इसमें एडवर्टाइज भी मिलेगा और आपको ऐड भी मिलेगा। ये तो रूल नंबर वन हुआ। Rule number two, rule number two में आप जैसे लिमिटेड एड्स, आपको रूल नंबर टू में लिमिटेड लिमिटेड एड्स दर्शाया गया है। तो अब लिमिटेड एड क्या होता है, जैसे आपको आ, कुछ कुछ वीडियो में ऐड मिलेगा, ज़्यादा ऐड नहीं मिलेगा और आप इस टाइप का कंटेंट चला सकते हैं। जैसे आपका फैशन शो में हो गया, बिकनी ड्रेस, स्विमिंग ड्रेस हो गया, उसके बाद आप वॉइस ओवर सेक्सुअल कंटेंट कर सकते हैं। उसके बाद आपका जो टॉयज है आपका वो पूरा सेक्सुअल फोटोज होगा, लेकिन आपका उसमें इरादा आपका स्टोरी के हिसाब से होना चाहिए। उसमें उस फोटो में न्यूडिटी भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपका जो इरादा है उस स्टोरी से मैच होना चाहिए। इस टाइप का कंटेंट में आपको लिमिटेड एड मिलेगा। वॉइस ओवर भी आप उसमें कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा गंदा वर्ड आप नहीं डाल सकते हैं। आपके इसमें मोनेटाइज भी रहेगा और लिमिटेड एड भी मिलेगा। अब तीसरा नंबर दोस्तों, रूल नंबर थ्री, आपको ना ऐड मिलेगा ना आपका चैनल मोनेटाइज होगा। जैसे पूरा तरह से अगर आप न्यूडिटी वीडियो बनाते हैं, पूरा तरह से अगर खुल्लम खुल्ला वीडियो बनाते हैं, तो ये इंडिया में रूल भी नहीं है और आपको मोनेटाइज भी नहीं मिलेगा और आपको ऐड भी नहीं मिलेगा, यहाँ तक कि आपका चैनल भी सस्पेंड हो जाएगा। अब दोस्तों मैं कहना चाहूँगा, यूट्यूब ने यह रूल क्यों लागू किया, पहले नहीं, पहले बंद कर दिया, फिर बहुत दिन के बाद ये रूल एडल्ट वीडियो और हॉट वीडियो का रूल जो यूट्यूबर के लिए ऑफर दिया और यूट्यूबर सब बना सकते हैं। इसका मूल कारण है दोस्तों, अभी बहुत सारा ऐप्स आ गया है। आ, मैं तो ऐप्स का नाम नहीं बताऊंगा, आप लोग को जानकारी है। और बहुत सारा वेबसाइट आ गया है जिसमें पूरा हॉट वीडियो बन रहा है, उसके बाद आपका एडल्ट वीडियो बन रहा है, बहुत कुछ बन रहा है। लेकिन इसमें क्या है कि एडवर्टाइजर जो होता है वो सारा ऐड उधर ही चल जा रहा है, तो यूट्यूब के तो इसमें नुकसान है। जब बहुत सारा अब प्रचलन ऐसा आ गया है कि आदमी सब्सक्रिप्शन करके ऐप्स में वीडियो देखना पसंद कर दे रहा है, उसके बाद वेबसाइट में देख रहा है, तो क्या है कि यूट्यूब का ऐड नहीं मिल रहा है उस टाइप का ऐड जो एडवर्टाइजर देना चाहते हैं। इसलिए यूट्यूब ने ये रूल लागू किया है फिर से एडल्ट वीडियो चलाने का और हॉट वीडियो चलाने का, लेकिन कुछ दायरा में रहकर। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये जानकारी कैसा लगा, आप अगर जानकारी अच्छा लगा तो प्रमोद गोराई यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नए वीडियो दे सके और अच्छा से अच्छा वीडियो हम आप लोगों के सामने ला सके। Thank you very much.